Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं आपकी फ्रेंड वर्षा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉमर्स के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की। आज के क्वेश्चंस थोड़े अंडरस्टैंडिंग लेवल के हैं, यानी कि आज का क्वेश्चंस कुछ इस तरह के हैं जिसमें आपको बहुत सारी चीज़ें नई सीखने को मिलेंगी। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे क्लिक भी ज़रूर कीजिएगा जिससे कि फ्यूचर का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
राष्ट्रीय आय को मापा जाता है, यानी कि नेशनल इनकम को हम किसमें मेजर करते हैं? देश के कुल उत्पादन द्वारा, यानी कि जो हमारा टोटल प्रोडक्शन होता है वो, देश के कुल विनियोग द्वारा, यानी जो नेशन का टोटल इन्वेस्टमेंट है उसके द्वारा, देश के कुल उपयोग द्वारा यानी टोटल यूजफुल यूजनेस, या फिर डी ऑप्शन है हमारा आ, कुल राजस्व द्वारा, यानी कि जो हम टैक्स देते हैं उससे हमें पता चलता है जो कि हमारी राष्ट्रीय आय कितनी है। तो बताइए फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर है ए, जो कि है देश के कुल उत्पादन द्वारा। हमारे पूरे ओवरऑल जितना भी प्रोडक्शन हो रहा है पूरे देश में, उससे हमारी राष्ट्रीय आय पता चलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रति व्यक्ति आय का अनुमान सर्वप्रथम किसने लगाया था? गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी, महात्मा गांधी या स्वामी विवेकानंद? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है बी, जो कि है दादा भाई नौरोजी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। फ्रेंड्स, हम इन क्वेश्चंस को ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे, हम जल्दी से रिवीजन करेंगे। ब्याज के तरलता अधिमान सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? कीन्स ने, मार्शल ने, नाइट ने या शुम्पीटर ने? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है इसका ए, कीन्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाभ का जोखिम सिद्धांत किसने दिया था? हार्वे, हाले, वाकर या नाइट? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है इसका बी, हाले। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं। वितरण में उद्यमी को हिस्सा प्राप्त होता है सबसे बाद में, सबसे पहले, बीच में या कभी नहीं? तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है ए, जो कि है सबसे बाद में। अब फ्रेंड्स हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे फिर से मूव करते हैं, जो कि हमारा समय वरीयता का विचार किसने दिया था? ऑप्शन है ओहलिन ने, विक्सेल ने, फिशर ने या मार्शल ने। तो फ्रेंड्स का राइट आंसर है सी, फिशर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम मूव करते हैं, वो है हमारा लाभ के नवप्रवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? नाइट ने, हाले ने, शुम्पीटर ने या शैकल ने? तो फ्रेंड्स राइट आंसर है इसका सी, जो कि है हमारा शुम्पीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आभासी लगान की अभिधारणा किसने दी थी? ऑप्शंस हैं ए एडम स्मिथ, मार्शल ने, रिकार्डो ने या फिर जे एम मिल ने। तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, जो कि है मार्शल। मार्शल ने आभासी लगान की अवधारणा दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है अब ब्याज के तरलता ब्याज के तरलता पसंदगी सिद्धांत में सट्टा उद्देश्य के लिए मुद्रा की मांग निर्भर करती है। तो बताइए फ्रेंड्स, सट्टा उद्देश्य के लिए मुद्रा की मांग किन चीजों पर निर्भर करती है? जनसंख्या के आकार पर यानी पॉपुलेशन पर, आय स्तर यानी कि इनकम लेवल, रहन सहन का स्तर यानी कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, या फिर ब्याज दर यानी कि इंटरेस्ट रेट। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है डी, इंटरेस्ट रेट। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वस्तु विभेद किस बाजार में पाया जाता है? वस्तु विभेद का मतलब यहाँ पर यह है कि कोई भी डिफरेंस आना, किसी प्रोडक्ट में डिफरेंस आना, वो किस मार्केट में पाया जाता है? पूर्ण प्रतियोगिता, एकाधिकार, अपूर्ण प्रतियोगिता या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, जो कि है अपूर्ण प्रतियोगिता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो पक्षों के मध्य होने वाले ऐच्छिक, वैधानिक एवं पारस्परिक धन के हस्तांतरण को ही विनिमय कहते हैं, यह परिभाषा दी है। तो फ्रेंड्स यह परिभाषा दी है, ऑप्शंस हैं जेवेंस ने, मार्शल ने, स्मिथ ने या फिर हिक्स ने। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, जो कि है मार्शल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी शहर में दूध मंडी उदाहरण है। ऑप्शंस हैं स्थानीय बाजार का, बी स्थानीय प्रतियोगी बाजार का, सी है स्थानीय प्रतियोगी अल्पकालीन बाजार का, या डी है स्थानीय प्रतियोगी अल्पकालीन विशिष्ट बाजार का। तो फ्रेंड्स का जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, स्थानीय प्रतियोगी अल्पकालीन विशिष्ट बाजार का उदाहरण है अगर किसी भी शहर में दूध मंडी होती है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थिर व परिवर्तनशील लागतों में के बीच अंतर बताइए। तो स्थिर यानी फिक्स्ड, परिवर्तनशील यानी कि जो फ्लक्चुएशंस होते रहते हैं, उन दोनों के बीच अंतर क्या है? मात्रा का अंतर है, किस्म का अंतर है, दोनों का अंतर है या उपरोक्त में से किसी का अंतर नहीं है। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है ए, मात्रा का अंतर है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, समान कीमत किस बाजार की विशेषता है? एकाधिकार, पूर्ण प्रतियोगिता, एकाधिकारिक प्रतियोगिता या इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स राइट आंसर है इसका पूर्ण प्रतियोगिता यानी परफेक्ट कंपटीशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीर्घकाल में पूर्ण प्रतियोगिता में फर्म यानी फर्म किस तरह से बिहेव करती हैं? हानि वहन करती हैं, बी ऑप्शन असामान्य लाभ प्राप्त करती हैं, सी ऑप्शन सामान्य लाभ प्राप्त करती हैं, डी ऑप्शन कीमत परिवर्तित कर देती हैं। तो बताइए फ्रेंड्स, दीर्घकाल में जो पूर्ण प्रतियोगिता होती है यानी परफेक्ट कंपटीशन में फर्म किस तरह का बिहेव करती हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, सामान्य लाभ प्राप्त करती हैं, यानी कि नॉर्मल प्रॉफिट होता है उसको वो रिसीव करती हैं।
The credit balance in the bank account is, अब जो क्रेडिट बैलेंस है जो बैंक अकाउंट में वो हमारा क्या शो करता है? ऑप्शंस हैं an assets, an liability, an expense और कंटिंजेंट लायबिलिटी। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें क्रेडिट बैलेंस की, जो कि हमारा बैंक अकाउंट के अंदर शो करता है, तो ये शो करता है हमारी लायबिलिटी को, जबकि अगर हम डेबिट बैलेंस की बात करें तो हमारे असेट्स को शो करता है। इसलिए यहाँ पे ऑप्शन जो है हमारा टू, वो हमारा राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट है returns outward book makes record of, यानी कि रिटर्न आउटवर्ड बुक जो होती है वो किसका रिकॉर्ड करती है। तो देखिए ऑप्शन है goods return to the suppliers, यानी सप्लायर्स को गुड रिटर्न किया, गुड्स रिटर्न टू कस्टमर यानी कस्टमर को गुड रिटर्न किया। उसके बाद है यहाँ पर goods return to proprietor, proprietor को गुड्स रिटर्न किया। फिर है गुड्स रिटर्न टू नेबर्स, यानी कि नेबर्स को गुड रिटर्न किया। तो देखिए यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा। तो ये है हमारे ऑप्शंस। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें गुड्स आउटवर्ड बुक की, तो देखिए ये यहाँ पे हमें बताता है कि जो हमारे सप्लायर्स हैं उनको हमने जो माल है वो उसको वापस किया, goods return to suppliers, return outward book ही हमें शो करता है, इसलिए ऑप्शन है यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा cash book prepared on imprest system in. अब जो कैश बुक है वो इम्प्रेस्ट सिस्टम में दिखाई जाती है, तो वो किस तरह की होती है? Two column cash book, cash book की तरह, प्रिटी कैश बुक या फिर परचेज बुक। तो देखिए यहाँ पर अगर हम बात करें तो जो इम्प्रेस्ट सिस्टम के अंदर हम अपनी कैश बुक प्रिपेयर करते हैं वो हमारी प्रिटी कैश बुक कहलाती है। Friends mainly pretty cash book वो कैश बुक होती है जिसके अंदर हम जो छोटे-छोटे हमारे जो खर्चे होते हैं हम उसको इंक्लूड करते हैं, फिर बाद में जब हम उसको उससे रिलेटेड अकाउंट में पोस्टिंग करते हैं तो डायरेक्ट एक आ, इस, आ, अगर हम एक आइटम के रूप में उन सबको इंक्लूड कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि हमने स्टेशनरी में खरीदे पेन, पेंसिल्स, इरेजर, स्केल, ये सारी चीज़ें खरीदी, तो प्रिटी कैश बुक में तो ये अलग-अलग मेंशन कर दी जाएगी, लेकिन जब हम इसकी पोस्टिंग करेंगे जर्नल में या फिर अदर इससे रिलेटेड लेजर में, तो वहाँ पर हम पोस्टिंग करेंगे एज अ स्टेशनरी, वहाँ पे ये अलग-अलग आइटम शो नहीं किए जाएंगे, वहाँ पे एज अ स्टेशनरी शो किया जाएगा। प्रिटी कैश बुक का मेन पर्पस होता है जैसे जो भी एक्सपेंस हो रहा है उसको उसी टाइम रिकॉर्ड करना, ठीक है, क्योंकि छोटे-छोटे खर्चे ऐसे होते हैं बाद में हम भूल जाएंगे, तो प्रिटी कैश बुक में उसी टाइम नोट कर लिए जाते हैं। फिर बाद में जब उसको, अ, उससे रिलेटेड, अ, जो पोस्टिंग होती है, जब वहाँ पर उसको ट्रांसफ़र किया जाता है तो एक बड़े हेड में उन सारे छोटे खर्चों को, अ, एक बड़े अमाउंट में लिख दिया जाता है, तो वो हमारा प्रिटी कैश बुक इसमें मदद करता है, ठीक है। तो एक तरह से ये यहाँ पर क्या हो गया, छोटे-छोटे खर्चे हम भूले भी नहीं और साथ ही साथ हमारी पूरी हमारे पास इंफॉर्मेशन भी है, कभी हमें पता चले कि फॉर एग्जांपल स्टेशनरी है वो हमारी ज़्यादा अमाउंट के आ गई, तो हम बाद में एज अ रेफरेंस देख सकते हैं कि इस स्टेशनरी में एक्चुअल में हमने कौन-कौन से आइटम परचेज किए हैं, ठीक है। तो ये था हमारा pretty cash book, option third right answer है। नेक्स्ट आते हैं the statement sent along with purchase return is. अब, अ, खरीद रिटर्न के साथ भेजा गया बयान क्या कहलाता है? Credit note, bills payable book, debit note या फिर परचेस रिटर्न बुक। तो देखिए यहाँ पर बात की जा रही है एक स्टेटमेंट की जो कि हम परचेस रिटर्न करते हैं तो उसके साथ हमें एक, नोट भेजना होता है उसको हम क्या बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, जो कि हमारा है क्रेडिट नोट। वो क्रेडिट नोट कहलाता है क्योंकि उस पर पूरा मेंशन होता है कि हमने इतने रुपए का माल सेंड किया है, ठीक है, परचेस रिटर्न किया है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। बिल पेबल बुक में जो भी हम बिल पे करते हैं उसके बारे में मेंशन होता है, तो ये नहीं होगा। डेबिट नोट हमारा जब भी, भी हम किसी भी तरह का कोई भी सेल्स रिटर्न चीज़ होती है तब हम लिखते हैं, और परचेस रिटर्न बुक हमारी परचेस रिटर्न से रिलेटेड होता है, लेकिन वो कोई स्टेटमेंट नहीं होता, स्टेटमेंट में सिर्फ क्रेडिट नोट आएगा, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं bank reconciliation statement is prepared by. अब जो बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट होता है, ये क्वेश्चन फ्रेंड्स बहुत पूछा जाता है, बहुत सिंपल है। Customer, bank, Reserve Bank of India या फिर इधर बी और सी। तो फ्रेंड्स जो बैंक रिकंसिलिएशन या फिर जिसको आप शॉर्ट में बोलते हो बीआरएस, ये प्रिपेयर किया जाता है कस्टमर ऑफ द बैंक, ठीक है। कस्टमर ये देखता है कि बैंक में जो भी ट्रांजैक्शंस उसके द्वारा किए जा रहे हैं बैंक से, बैंक उसकी सही टाइम पर पोस्टिंग कर रही है या नहीं, या उसके पास जो बुक है पासबुक उसमें सही एंट्री की जा रही है नहीं। तो इन दोनों को मैच करने के लिए वो जो स्टेटमेंट बनाता है उसे बोलते हैं बीआरएस, यानी कि bank reconciliation statement, cash book का पासबुक से मिलान करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं फ्रेंड्स, ये थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है तो मैं इसका फ़ॉन्ट साइज छोटा कर रही हूँ, तो I hope आपको क्लियर होगा, या फिर आप दो बार देख लीजिए, पहले आप क्वेश्चन पढ़ लीजिए। देखिए क्वेश्चन है हमारा, While preparing bank reconciliation statement, checks paid into bank but not yet cleared are, यानी कि जब आप बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट प्रिपेयर करते हैं तो चेक जो आपका बैंक में पेड हो गया है लेकिन वो अभी तक क्लियर नहीं हुआ है। हिंदी में भी देख लीजिए, बैंक सुलह बयान तैयार करते समय बैंक में भुगतान किए गए चेक भुगतान तो कर दिए हैं आपने लेकिन अभी तक वो क्लियर नहीं हुआ है, यानी कि वहाँ पर सबमिट नहीं हुए एक तरह से बैंक के द्वारा। तो ठीक है, ऑप्शंस देखिए यहाँ पर कौन क्या क्या हो सकता है। चार ऑप्शंस हैं हमें यहाँ पर। देखिए, added to balance as per cash book to arrive at the balance as per passbook, या फिर deducted to the balance as per cash book to arrive at the balance as per passbook, फिर है divided in the balance as per cash book to arrive at the passbook, और multiplied to the balances as per cash book to arrive at the balance as per the passbook. अब फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर इन्होंने चार ऑप्शंस आपको प्रोवाइड किए हैं, ठीक है। तो देखिए चार ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपने एक चीज़ देखी होगी, जब भी हम बीआरएस बनाते हैं तो या तो वहाँ पर हम चीज़ें ऐड करते हैं या लेस करते हैं, जबकि यहाँ पर क्या है मल्टीप्लाई, तो ये कट गया ऑप्शन। यहाँ में डिवाइड का ऑप्शन दे रखा है तो ये कट गया, क्योंकि ना ही हम कोई भी स्टेटमेंट कोई भी एंट्री होती है उसको डिवाइड करते हैं, ना ही मल्टीप्लाई, सिर्फ ऐड करते हैं या फिर लेस करते हैं कोई भी आइटम। तो अब हमें ऑप्शन ए या टू में से देखना है। तो देखिए यहाँ पर ये था कि जो जो चेक है वो बैंक में दे दिया गया है लेकिन वो क्लियर नहीं हुआ है। तो इसका मतलब क्या है कि आपने तो उसको ऐड कर लिया होगा कि अब हमारे अकाउंट में इतने रुपए हो गए, लेकिन सच में तो अभी वो क्लियर हुआ नहीं है, तो अकाउंट में तो अभी उतने रुपए हुए नहीं, तो आपको क्या करना पड़ेगा, डिडक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन टू राइट आंसर होगा, deduct to the balance as per cash book और arrive at the balance as per passbook. ठीक है, तो ये आपका ऑप्शन करेक्ट होगा, ऑप्शन टू। I hope ये भी ऑप्शन आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट आते हैं errors which affect one account can be. अब हमें ऐसे एरर्स बताने हैं जो सिर्फ एक अकाउंट को इफेक्ट करते हैं। तो ऑप्शंस देख लीजिए, errors of omission, error of principle, error of posting या फिर एरर ऑफ कमीशन। तो देखिए यहाँ पर ये बात कर रहे हैं एक अकाउंट को इफेक्ट करे। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर एरर ऑफ ओमिशन होगा तो ये एक अकाउंट से रिलेटेड नहीं है, प्रिंसिपल डबल अकाउंट से रिलेटेड होता है, कमीशन भी नहीं होगा। एरर ऑफ पोस्टिंग हमारे एक अकाउंट से रिलेटेड हो सकता है कि हमने एक अकाउंट में पोस्टिंग नहीं की है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन थर्ड जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। पोस्टिंग से रिलेटेड चीज़ें हमारी वन अकाउंट में इफेक्ट करेंगी, जबकि प्रिंसिपल दोनों पर बेस्ड होगा, ओमिशन भी दोनों पर बेस्ड होगा और कमीशन भी हमारे दोनों साइड बेस्ड होगा, इसलिए ऑप्शन थर्ड यहाँ पर हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट आते हैं errors of carry forward from one year to another year effect, यानी कि एक वर्ष से दूसरे वर्ष तक आगे ले जाने की त्रुटियां क्या कहलाती हैं? पर्सनल अकाउंट से होती हैं, रियल अकाउंट से, नॉमिनल अकाउंट से या फिर both personal and real account से। तो देखिए यहाँ पर errors of carry forward from one year to, अब देखिए वन ईयर से सेकंड ईयर में हम क्या ले जाते हैं, बैलेंस शीट। तो आपको देखिए घुमाकर ये क्वेश्चन आपसे कर लिया गया है, एक तरह से आपको ये बताना है कि बैलेंस शीट में कौन कौन सी चीज़ें जाती हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर एक, एक साल से दूसरे साल में फॉरवर्ड की बात कर रहे हैं। ठीक है, इसका मैंने आपको एक हिंट दे दिया है, इसका आंसर आपको खुद बताना है। ठीक है, मैंने आपको हिंट दे दिया है। अब देखिए बीआरएस से ही रिलेटेड है एक और क्वेश्चन हमारा, which of the following errors is an error of omission. अब हमें बताना है एरर ऑफ ओमिशन से रिलेटेड इसमें से कौन सी एरर है। ऑप्शन वन है sale of eight hundred rupees was written in the purchase journal, यानी कि आठ सौ रुपये की आपकी सेल हुई है लेकिन आपने परचेज जर्नल में लिख दी है। सेकंड ऑप्शन है wages paid to the Sohan, यानी कि सोहन को वेजेस पेड की और वो उसके लेकिन अकाउंट में डेबिट कर दी है। फिर है the total of sales journal, यानी कि सोशल जर्नल का जो टोटल है वो आपने सेल्स अकाउंट में पोस्ट नहीं किया है। नेक्स्ट है the total of sales journal has posted to the sales account. अब जो टोटल है वो सेल्स अकाउंट में आपने पोस्ट कर दिया है। अब आपको यहाँ पे बत, क्या बताना है, ओमिशन बताना है कि इसमें से कौन सा एरर ऑफ ओमिशन है। तो आप ध्यान से देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर एरर ऑफ ओमिशन की बात करा, यानी कि दोनों तरफ, तो देखिए यहाँ पर तो ये एंट्री हुई नहीं है, तो ये एरर ऑफ ओमिशन का पार्ट हो गया, ठीक है। सेल्स जर्नल में थी लेकिन पोस्ट ही नहीं हुई है, ठीक है, जबकि ये यहाँ पे गलत, अ, हुआ है, यानी कि डबल एंट्री का काम है, ये भी डबल एंट्री है और ये भी यहाँ पे गलत है, ठीक है। वो ये तो हमारी बिल्कुल सही है क्योंकि जिसकी एंट्री थी वो हमने वहाँ पोस्ट करी है, ये बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग देखें तो यहाँ पे ऑप्शन थर्ड हमारा राइट आंसर हो जाएगा। I hope ये भी आपको क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा।
Which options are not a feature of bearer debenture. अब इसमें से कौन सा ऑप्शन है, फीचर्स है जो कि हमारा बेयरर डिबेंचर का नहीं है, कौन सा विकल्प बेयरर डिबेंचर की विशेषता नहीं है। ये हो गया आपका हिंदी में क्वेश्चन। ऑप्शन हैं the interest is paid to the holder irrespective to of identity, यानी कि ब्याज धारक को पहचान के बावजूद भुगतान किया जाता है, ये इसका क्या विशेषता है। सेकंड है it is transferred by mere delivery, यानी कि यह केवल वितरण द्वारा स्थानांतरित किया जा सकता है। नेक्स्ट है the transfer of bearer debenture requires transfer deed, यानी कि जो बेयरर डिबेंचर के हस्ताक्षरण, हस्तांतरण के लिए स्थानांतरण विलेख की आवश्यकता होती है। थर्ड ये है ऑप्शन। एंड फोर्थ है हमारा इट इज नेगोशिएबल टूल, यह एक पराक्रम उपकरण है। अब इसमें से बताना है कि कौन सा नहीं है, नॉट यहाँ पे बताया गया है। तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन जो हमारा थर्ड है the transfer of bearer debenture required transfer deed, तो फ्रेंड्स इसके लिए ट्रांसफर डीड की जरूरत नहीं होती है बेयरर डिबेंचर के लिए, ठीक है। ऑप्शन बी राइट है, क्योंकि देखिए नाम से ही बेयरर डिबेंचर है, यानी कि जिसके पास होगा उसको ये ट्रांसफर हो जाएगा, वो उसका ओनर है, वो उसका पेमेंट ले लेगा, ठीक है। ट्रांसफर डीड की इसके लिए कोई जरूरत नहीं होती है, इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, debenture application account is in the form of. अब डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट के रूप में है, किस अकाउंट के रूप में है? करंट अकाउंट के रूप में है, नॉमिनल अकाउंट यानी कि नाममात्र खाते के रूप में है, पर्सनल अकाउंट यानी कि व्यक्तिगत खाता और रियल अकाउंट यानी कि रियल अकाउंट के रूप में है। तो फ्रेंड्स अगर हम डिबेंचर एप्लीकेशन की बात करें तो डिबेंचर एप्लीकेशन अकाउंट जो होता है वो हमारा एक तरह से पर्सनल अकाउंट के फॉर्म में होता है, इसलिए ऑप्शन सी यहाँ पे हमारा राइट आंसर हो जाएगा, व्यक्तिगत खाता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, the form of a discount on issue of debenture is in the nature of. अब जो डिस्काउंट डिबेंचर कोई भी इश्यू किया जा रहा है डिस्काउंट के फॉर्म में, यानी कि हम डिस्काउंट पे डिबेंचर को इश्यू कर रहे हैं तो वो किस नेचर का होगा? डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर यानी कि आस्थगित राजस्व, कैपिटल लॉस यानी कि पूंजीगत हानि, रेवेन्यू लॉस यानी कि राजस्व हानि, नन ऑफ the above यानी कि उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड जब हम डिबेंचर इश्यू करते हैं किसी भी तरह के डिस्काउंट पर, तो देखिए यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा वो एक तरह का हमारे लिए कैपिटल लॉस होता है, क्योंकि डिबेंचर्स हमारे कैपिटल नेचर का होता है और उस पर लॉस हमारा कैपिटल लॉस है, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो I hope आपको ये क्वेश्चंस क्लियर हुए होंगे। इस वीडियो में हमने हिंदी इंग्लिश दोनों का एक साथ डिस्कशन कर लिया, आपको समझने में भी आसानी हुई और आपकी कंफ्यूजन भी I hope अब दूर हो जाएगी। और किसी भी तरह की कोई भी क्वेरी हो, आपकी कोई सजेशन देना चाहते हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं।
तो फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं आपसे और भी अच्छी वीडियोस के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।